दोस्तों यदि आप भी भारतीय टीम की जीत से खुश हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों विकेट विकेट और फिर एक और विकेट, हैट्रिक के करीब पहुंचे कुलदीप यादव ने गेंद से मचाई तबाही। तो कैसे सिराज अहमद और सुंदर ने अफ्रीका को घुटने टेकने पर मजबूर किया, जिनके साथ धवन और गिल ने अपने बल्ले से कोहराम मचाकर दिलाई भारतीय टीम को ऐतिहासिक जीत। वो तो हम आपको दिखाएंगे, साथ ही साथ इस रोंगटे खड़े कर देने वाले मैच की पूरी हाईलाइट का वीडियो भी दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि कुलदीप यादव को विश्व कप में मौका मिल सकता है या नहीं? अपनी राय नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों विश्व क्रिकेट की दो सबसे घातक टीमों के बीच की सीरीज में रोमांच की सारी हदें पार हो गई हैं, जिसके बाद अब यह सीरीज 1-1 से बराबरी पर आ खड़ी हुई है। दिल्ली के ऐतिहासिक मैदान पर दोनों टीमें इस मुकाबले को जीतने के लिए अपनी पूरी जानकारी, पूरी जान लगाने के लिए तैयार है, जहां आज सिक्का उछला और गिरा कप्तान धवन के पक्ष में और उन्होंने अफ्रीकी टीम को बल्लेबाजी का न्यौता दिया। भारतीय गेंदबाजों से टक्कर लेकर अपनी टीम को विस्फोटक शुरुआत दिलाने के लिए क्विंटन डिकॉक के साथ janneman malan क्रीज पर उतरते हैं। भारत के लिए गेंदबाजी की शुरुआत आज power play specialist Washington Sundar करने आते हैं। उन्होंने पहले ही ओवर से अफ्रीकी गेंदबाजों को अपनी सटीक गेंदबाजी से बांधना शुरू कर दिया है, जहां उनका साथ निभाते हुए मोहम्मद सिराज भी पिछले मुकाबले की फॉर्म जारी रखते हुए अफ्रीकाई टीम को हाथ खोलने का मौका तक नहीं देते हैं। घातक गेंदबाजी का नतीजा यह साबित हुआ कि तीसरे ओवर में ही बड़ा शॉट लगा रनों की रफ्तार बढ़ाने के प्रयास में क्विंटन डिकॉक आवेश खान को अपना कैच थमा बैठे। इसी के साथ भारतीय टीम को बहुत जल्द पहली सफलता हासिल हो गई थी, जिसके बाद बैटिंग करने आए रीजा हेंड्रिक्स। दोस्तों पहले झटके से अपनी टीम को उबारने के लिए janneman malan ने मोहम्मद सिराज को आड़े हाथों लेना शुरू कर दिया और उन्हें एक के बाद एक तीन चौके जड़कर अफ्रीकी पारी को पटरी पर लाना शुरू कर दिया। लेकिन मोहम्मद सिराज भी कच्चे खिलाड़ी नहीं है। मलाल का आक्रामक रूप देख उन्होंने भी अपनी लाइन लेंथ में जबरदस्त बदलाव किया, जिसमें मलाल चारों खाने चित हो गए और एक बार फिर आवेश खान ने ही बाउंड्री पर मलाल का बेहतरीन कैच लेकर उन्हें पवेलियन के दर्शन करा दिए। भारतीय टीम की यह बेहद खतरनाक शुरुआत थी और दोनों गेंदबाज अफ्रीकी टीम पर कहर बनकर टूट पड़े थे। मोहम्मद सिराज तो आज अफ्रीका के काल बन गए थे और पावर प्ले की आखिरी गेंद पर भी उन्होंने रीजा हेंड्रिक्स को अपनी खतरनाक बाउंसर से चलता किया। 10 ओवर समाप्त होने तक अफ्रीकी टीम ने अपने तीन सबसे बड़े बल्लेबाजों को धोखा दिया था और महज 26 रन ही स्कोर कार्ड पर, स्कोर बोर्ड पर बन पाए थे। अब इन मुश्किलों घड़ी में अपनी टीम को संभालने की बड़ी जिम्मेदारी उपकप्तान एडन मार्करम के साथ heinrich klaasen पर थी। लेकिन दोस्तों भारतीय गेंदबाजों ने तो अफ्रीका की कमर तोड़ने का मन बना लिया था। इन दोनों बल्लेबाजों का रन बनाना तो दूर, क्रीज पर टिकना भी मुश्किल हो रहा था। भारतीय गेंदबाजों का डर अफ्रीकी बल्लेबाजों पर साफ देखा जा सकता था। इसी दत्त का नतीजा यह हुआ कि शहबाज अहमद की खतरनाक गेंद पर एडन मार्करम ने भी अपने घुटने टेक दिए, जहां हमें एक बार फिर संजू सैमसन ने महेंद्र सिंह धोनी की याद दिलाते हुए पलक झपकते ही गेंद को अपने दस्ताने में कैद कर भारतीय टीम को चौथी सफलता दिला दी। पूरे स्टेडियम में ये हर तरफ सिर्फ भारतीय टीम के लिए नारे लगा रहे थे। दर्शकों की खुशी का ठिकाना नहीं था, लेकिन अफ्रीकी खेमे के तो पसीने छूट गए थे।
एक बार फिर अपनी टीम को सम्मानजनक स्कोर तक पहुंचाने की जिम्मेदारी अपनी बेहतरीन फॉर्म में चल रहे डेविड मिलर पर आ गई थी, जिन्होंने तूफानी चौका लगाकर अपनी पारी की शुरुआत की थी। लेकिन भारतीय गेंदबाजों का सामना करना उनके बस की बात नहीं थी। एक बार फिर वॉशिंगटन सुंदर ने एक ऐसी खतरनाक गेंद की जिसमें डेविड मिलर को पता ही नहीं चला कब उनके स्टंप बाहर आ गए। कप्तान मिलर भी क्लीन बोल्ड होकर अपनी टीम को मझधार में छोड़ गए। इसी के साथ आधी अफ्रीकी टीम महज 70 रनों पर पवेलियन में विराजमान हो चुकी थी, लेकिन भारतीय गेंदबाज रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। अपने पहले ही ओवर में कुलदीप ने फेलुकुवायो को क्लीन बोल्ड कर अफ्रीका की टीम को समेटने का मन बना लिया था और उन्होंने किया भी कुछ ऐसा ही। बारी में 26 में वो बाद में उन्होंने एनरिक नोकिया और फॉर्च्यून को लगातार 2 गेंदों पर आउट कर तबाही मचा दी और अब पहली अपनी तीसरी इंटरनेशनल हैट्रिक के बेहद करीब थे, लेकिन अगली गेंद को लुंगी एनगिडी ने बेहतरीन डिफेंस किया। कुलदीप हैट्रिक से चूक गए, लेकिन अपने अगले ओवर की पहली गेंद पर उन्होंने मार्को जॉनसन को आउट कर अफ्रीकी टीम को 99 रनों पर समेट दिया। भारत के लिए सबसे अधिक विकेट कुलदीप ने लिए, उन्होंने 4 बल्लेबाजों को पवेलियन भेजा। दोस्तों, केवल 100 रन बनाकर सीरीज पर कब्जा जमाने के लिए कप्तान शिखर धवन के साथ धाकड़ बल्लेबाज शुभमन गिल उतर चुके थे। ये दोनों बल्लेबाज अफ्रीका टीम को वापसी एक मौका भी नहीं देना चाहते थे। ये दोनों कहर बनकर अफ्रीका गेंदबाजों पर टूट पड़े और ताबड़तोड़ चौके लगाकर भारतीय टीम को जीत दिलाने के अपने इरादे साफ कर दिए। गेंदबाजों के बाद अब बल्लेबाज भी अफ्रीकी टीम पर बरस पड़े थे, जहां एक दिवसीय मुकाबले में T20 के अंदाज से बल्लेबाजी कर रहे थे और 5 ओवर में ही भारतीय टीम का स्कोर 35 रनों तक पहुंच गया था। यहां से भारतीय टीम की हार नामुमकिन है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि कुलदीप यादव को विश्व कप में चुना जा सकता है या नहीं? अपनी राय नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।